हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगा हाउ टू फॉइंड इन्वर्स ऑफ गिवन मेंट्रिक्स हमें एक इन्वर्स निकालने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए फर्स्ट पहले हमें उसका डिट्रमिनांट मतलब डिट्रमिनांट निकालना होता हमें पहले गिवन मेंट्रिक्स का और हमें यह भी देखना होता है इसमें कि हमारा जो डिट्रमिनांट इक वर डिट्रमिनांट निकालने लिए अगर जीरो होगा तो हम उसका इन्वर्स नहीं निकाल सकते तो सेकिंड हमें फिर चाहिए कोफेक्टर्स वो मैं आपको बताऊंगा अभी कैसे निकालने है लिकिन मैं पहले बताता हूं कि क्या-क्या हमें चाहिए एवन निकालने के लिए कोफेक्टर्स थर्ड एज्जोंट ओफ एज प्यांट अफ एजिए और फॉम्ला इंवर्स इगल तो वन अपोन अपोन दिट्रमिनांट ओ इंटो मैं एज्जोंट of a this is the formula to find the inverse now I am going to start this the the question is a matrix is 2 1 3 7 4 9 2 2 4 it is the 3 cross 3 matrix first we you have to find the determinant of a how to find let's see how a determinant nikaalne ke liye ek row ko use karna ho ta hai toho hume r1 r2 ya r3 here humaari 3 rows hain lekin r1 ko use karin ga determinant nikaalne ke liye ab determinant kaise nikaalte hai expanding by row 1 ab yaha pere likhenge expanding by row 1 ab kiasa nikaalna hai pahle hain yaha pere 2 ko likhenge 2 phir is row ko chhođhenge is column ko chhođhenge ab hamarai kya bache 4 9 or 2 4 in doon ko multiply 4 into 4 minus 2 into 9 hain ga so madaya hain ga jifay 2 phir is row go chhođhenge is column ko phir hamarai four digit bache hai 4924 to hama phele in doon ko multiply karragenge minus in doon ko perpada pir biech me humara minus Claudio hain ga hai hamer pica 1 phir is column ko chhođhenge इस रोग को छोड़ देंगे अब हमारा बचा 7 9 2 4 तो हम पहले 4 x 7 करेंगे माइनस 2 x 9 प्लस 3 यहाँ पे अब इस रोग को छोड़ देंगे और इस कोलम को अब हमारा बचा 7 4 2 2 तो हम 2 x 7 करेंगे माइनस 2 x 4 2 x 4 अब हम निकालेंगे आसे 16-18-28-18-3-14-8 अब हम इसे सॉल्फ कर लेंगे 2 माइनस 2 माइनस 10 प्लस 3 इंटू में 6 तो यह हो गया हमारा माइनस 4 माइनस 10 प्लस 18 तो यह हमारा हो गया 4 अब यह हमारा 0 के इक्वल नहीं है इसलिए हम लिखेंगे A is invertible invertible मतलब मतलब कि हम इसका A inverse अब निकाल सकते हैं क्योंकि यह 0 के इक्वल नहीं है क्योंकि A जो है determinant of A वो 4 है तो determinant of A is invertible तो हम इसका A inverse निकाल सकते हैं तो आगे देखिए क्याई यह minus में आजा है तब भी हम इसका invertible कर सकते हैं क्योंकि 0 नहीं होना चाहिए minus हो सकता है plus हो सकता है लेकिन 0 नहीं हो अब हम निकालेंगे co-factors अब हमारा यहाँ पर determinant हो गया यह step हो गया अब हमें co-factors निकालना है तो अब हम देखते हैं co-factors co-factors अब कैसे निकालते हैं पहले हम लिखेंगे C11 C12 C13 C21 C22 C23 C33 C32 C33 यह हमारा co-factors यह हमारा C11 C12 C13 मतलब अब हमें कैसे निकालेंगे यहाँ पर देखते हैं अब हमें C11 पहले निकालना है तो हमारा 1-1 यही होता है क्योंकि 1st row 1st column तो अब हम co-factors कैसे निकालते हैं अब 2 पे इस row को छोड़ेंगे इस column को लेकिन अब हम 2 को नहीं लेंगे सिरफ इन 4 digits को लेंगे 4 x 4 16 16 इन दोनों को multiply करेंगे 16 और minus इन दोनों को multiply मतलब 16-2 x 9 16-18 इन देट इस माइनस 2 अब ऐसी हम अब हमें निकालना है 1-2 1-2 निकालना है तो 1st row 2nd column मतलब इदर से निकालने इस row को छोड़ेंगे इस row को छोड़ेंगे और इस column को तो हमारा पास 4 digit बचे है 7-9 2-4 तो अब हम इसमें करेंगे 4 x 7 28 minus 2 x 9 18 तो यह होगा हमारा 10 जैसे हमने यहां पर कर रहा था वैसे यहां पर करेंगे लेकिन हम यहां पर digit नहीं लिखेंगे यह वाली co factors निकालने सिर्फ हम 4 digit को यूज करेंगे तो अब हम C13 निकालना चाहते हैं तो first row छोड़ेंगे और third column को और यह 4 digit बचे 2 x 4 2 x 7 14 minus 8 14 minus 8 6 अब हमें निकालना है C21 second row first column छोड़ देंगे और अब हमारा बचे 1 3 2 4 तो हम 4 x 1 करेंगे 4 अब हमें C21 निकालना है तो C21 के लिए क्या करेंगे second row छोड़ेंगे और first column छोड़ देंगे तो हमारा बचाब 1 3 2 4 4 1 जब 4 minus 2 3 जब 6 4 minus 6 minus 2 अब हमें C22 निकालना है मतलब इधर से हमें co factor निकालना है इसको छोड़ देंगे second row को second column को तो हमारा पास 2 3 2 4 तो 4 2 जब 8 minus 2 3 जब 6 8 minus 6 2 अब हमें निकालना है C23 मतलब second row और third column इनको छोड़ देंगे और जो 4 डिजिट बचे है 2 1 2 2 इनको यूज़ करके हम co factor निकालते है तो 2 into 2 4 minus 2 2 अब हमें C31 मतलब third column छोड़ देंगे और first row तो हमें बचाब 1 3 4 9 9 बचाब 1 3 4 9 minus 4 into 3 12 9 minus 12 minus 3 अब हम C32 मतलब third column छोड़ेंगे और second row sorry third row और second C32 निकालना है तो third row छोड़ेंगे और second column तो हमें बचा 2 3 7 9 तो हम 9 to 18 minus 21 7 3 21 18 minus 21 minus 3 अब हमें C33 निकालना है तो हम co factor निकालना है third row third column से तो हम third row को छोड़ेंगे third column को छोड़ देंगे row और column को छोड़ देंगे तो हमारा बचा 2 1 7 4 तो हम 4 to 8 8 minus 7 1 अब हमें इसका co factor यह हमारा भी co factor नहीं निकले हम यहां पर बनाएंगे kite क्योंकि हम आपको trick बता रहे हैं तो अब यहां पर trick भी यूज करने पड़ेगी थोड़ी यहां पर हम बनाएंगे kite और इनके sign change कर देंगे जिन जिन पर arrow आये हैं उनके sign chain जो plus है वो negative हो जाएंगे और जो negative हो प्लस हो जाएंगे तो अब यह हमारा बना है पूरा co factor अब हम इससे निकालेंगे अब हमारा co factor भी निकल गया अब हमें adjoint of a निकालना है यह adjoint of a होता है हमारा transpose of co factors transpose मतलब पता यह होगा आपको row को column में change कर देते हैं column को row में अब हम बताते हैं कैसे करना है adjoint of a निकालना है अब हम इस co factor से अपना adjoint of a निकालेंगे adjoint of a हमारा निकलेगा इसको transpose करके मतलब यह जो हमारी column है इसको row में change करेंगे मतलब minus 2 2 उपर आदेगा और 3 अब इसको लेंगे minus 10 2 3 अब इसको लेंगे in column को हम row में बदल रहे इस column को हमने row में किया अब इस column को row में किया अब इस column को row में करेंगे तो क्यासे करेंगे 6-2 और 1 अब हमारा adjoint of a भी निकल चुका है अब हम इससे a inverse निकालेंगे a inverse का formula मैंने बताया था कि determinant a into में adjoint of a तो अब हमारा adjoint of a भी निकल चुका है अब हम निकालेंगे A inverse तो अब हम हमारा determinant आया था 4 और हमारा adjoint क्या है minus 2 minus 10 6 2 2 minus 2 3 3 1 तो यह हमारा आ गया A inverse थेंक्यू फर वाचिंग अन लिस्निंग इस वीडियो इस लाइक प्लीज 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 गमेंट एंड सस्क्राइब माइ चैनल प्लीज झालेंगे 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 झालेंगे